नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। चलिए आज हम आपका टेस्ट लेते हैं कि अभी तक आपने nmms exam 2022 के लिए कितनी तैयारी की है। इस टेस्ट में 90 प्रश्न हम आपसे पूछेंगे, इसका जवाब आपको कमेंट करके देना है। देखते हैं आपकी तैयारी कितनी है। अगर आप 40 से ज़्यादा नंबर लाते हैं तो हम इसी में आपका रिजल्ट घोषित करेंगे कि आप पास हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको जवाब देते जाना है। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक है जूल प्रति किलोग्राम प्रति सेकेंड, जूल प्रति kilogram degree Celsius, kilo joule प्रति किलोग्राम डिग्री सेल्सियस, उसके बाद जूल प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस, जूल प्रति किलोग्राम। तो क्या होगा इसका सही आंसर आपको कमेंट करके बताना है, या आप कॉपी पेन है तो वहाँ पे लिख सकते हैं कि आप कितना का सही जवाब दे पाते हैं। आपको 40 से ज़्यादा स्कोर करके दिखाना है, तभी आप nmms exam में सफल हो सकते हैं। तो आज टेस्ट ही हो जाए। तो आपने अभी तक जवाब दे दिया होगा, इसका सही आंसर होगा नंबर 1, जूल प्रति किलोग्राम डिग्री सेल्सियस। तो देखिए कि आपका जवाब सही हुआ कि नहीं। आप इसको कॉपी में लिखते जाइए, कॉपी लेकर के बैठ जाएं तब इस वीडियो को देखें। दूसरा प्रश्न आपके सामने है, मायोपिया है दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, जरा दूरदर्शिता, अबिंदुकता। तो क्या है मायोपिया, ये आपको कमेंट करके बताना है, या आप कॉपी पे लिख सकते हैं, जैसे आपको सुविधा हो उस तरह से कीजिए। आप अपनी तैयारी की जांच कीजिए कि आप अभी तक में कितनी तैयारी कर पाए हैं, कितना स्कोर कर पाते हैं सेट पेपर में, जिसमें 90 प्रश्न है, जिसमें कि आपको 40 से ज़्यादा ला करके दिखाना है। तो जवाब जल्दी से, आपको 10 सेकेंड 15 सेकेंड का समय देंगे, क्योंकि ऐसे में वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। वहाँ तो आपको 90 मिनट का टाइम मिलेगा 90 प्रश्न के लिए, लेकिन इसमें थोड़ा हम कम समय देंगे, तो जल्दी जल्दी से बताना है, क्योंकि ये सेट पेपर है, इसमें आपको ज़्यादा बनाने की ज़रूरत तो है नहीं। तो इसका सही आंसर है नंबर 2, निकट दृष्टि दोष। तीसरा प्रश्न है, आइसबर्ग का हिस्सा जो पानी की सतह पर तैरता है, लगभग 10%, पूरा, केवल 8%, केवल आधा। तो 10 सेकेंड में आपको जवाब देना है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, ताकि हम आपके लिए जल्दी जल्दी वीडियो लेकर के आ सकें। मैथ और रीजनिंग का भी वीडियो आपको जल्दी देखने को मिलेगा। तो इसका सही आंसर है लगभग 10%। अगला क्वेश्चन लेते हैं, 500 ग्राम बर्फ को 0 डिग्री सेल्सियस के जल में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा है। बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा यहाँ दिया हुआ 80 कैलोरी प्रति ग्राम। ऑप्शन आपके सामने इस तरह से 40 calorie, 40 kilo calorie, 50 calorie, sorry 500 calorie, 500 kilo calorie. तो क्या होगा इसका सही आंसर, जल्दी से आपको बताना है। तो मैं इसका सही आंसर बता देता हूँ। इसका सही answer number 2, 40 kilo calorie.
50 न्यूटन बल द्वारा 10 मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल पर लगाया गया दाब होगा 5 न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, 500 न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, 10 न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, 50 न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो आपको बताएं, 10 सेकेंड का समय आपके पास है। इसमें तो अगर आपको याद होगा तो इसको बना भी सोल्व भी कर सकते हैं। इसका सही आंसर है नंबर 1। पानी और पारे की बूंद बनती है पास्कल के नियम के द्वारा, आर्किमिडीज के नियम के द्वारा, पृष्ठ तनाव द्वारा, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो बताएं आपकी सही आंसर इसका क्या है। आप कॉपी में भी लिख सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपकी तैयारी की पता चल सके कि अभी तक आपकी तैयारी कैसी है, क्या आप 40 स्कोर कर पाते हैं, जो आंसर आपका सही या गलत कितना बना पाते हैं। तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखें। तो इसका सही आंसर हम बता देते हैं, नंबर 3 इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न लेते हैं। बल्ब के अंदर गैस भरी जाती है, आर्गन, क्रिप्टॉन, ऑक्सीजन, गैसों का मिश्रण। तो कौन सा गैस भरा जाता है बल्ब के अंदर? तो वैसे तो बल्ब के अंदर निष्क्रिय गैस भरा जाता है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आप कमेंट कीजिए पहले, फिर हम बताते हैं। तो इसका सही आंसर होगा आर्गन। बढ़ते हैं आगे। एक विद्युत हीटर में 220 वोल्ट पर 5 एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है। हीटर की सामर्थ्य होगी 440 वाट, 1100 वाट, 220.5 वाट, 1100 किलोवाट। तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर है 1100 वाट। वाटर गैस है CO plus H2, CO2 plus H2, NO plus COO2, CO plus N2। क्या होगा इसका सही आंसर? जल्दी से बताएं। तो इसका सही आंसर है नंबर 1। विद्युत आवेश मापते हैं कूलाम में, एम्पियर में, वोल्ट में, वाट में। तो किसमें मापते हैं विद्युत आवेश? विद्युत आवेश का मात्रक क्या है? तो इसका सही आंसर है कूलाम में। अगला प्रश्न, गैस जो ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण है वह है। गैस जो ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण है वह है कौन सा है? CO2, CO, CFC, CNG। तो क्या होगा इसका सही आंसर? ये बहुत ही आसान सा प्रश्न है, तो चलिए जल्दी से इसका जवाब बता दें। इसका जवाब है CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड। गैल्वेनाइजेशन में आयरन कोटिंग के लिए प्रयुक्त धातु है Tin, zinc, copper, nickel. Nickel होता, निकिल लिखा, चलो कोई बात नहीं। तो इसका सही आंसर बताएं। तो इसका सही आंसर है जिंक। निम्नलिखित में से कौन सी गैस K2Cr2O7 paper के नारंगी रंग को हरा कर देती है? SCI, H2S, SO2, NO2। तो क्या होगा इसका सही आंसर? जल्दी से बताएं। इसका सही आंसर होगा SCI। Amalgam मिश्रण है धातु प्लस पारा, अधातु प्लस पारा, धातु प्लस अधातु प्लस पारा, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो आपके पास 10 सेकंड का समय है, तो जल्दी से बताएं। तो अभी तक आपने उत्तर लिख लिया होगा। इसका सही आंसर है नंबर 1। सोडियम एसीटेट का सही सूत्र है। सोडियम एसीटेट का सही सूत्र है, तो इसका सही सूत्र है नंबर 4, CH3COONa। तो इस तरह का सूत्र भी परीक्षा में पूछा जाता है, तो इसको भी ध्यान देना पड़ेगा। एल्केन्स का सामान्य सूत्र है, तो इसका सामान्य सूत्र क्या हो जाएगा? CnH2n+2, यानी नंबर 2। स्टेनलेस स्टील में होता है, तो स्टेनलेस स्टील में होता है Fe plus Ni plus Cr plus C। द्रव ऑक्सीजन का क्वथनांक है। क्वथनांक किसको कहते हैं? जिस ताप पर कोई द्रव उबलने लगता है उसको उसका क्वथनांक कहा जाता है। तो द्रव ऑक्सीजन का क्वथनांक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? -183 डिग्री सेल्सियस। दो घुलनशील द्रवों को अलग किया जा सकता है आसवन द्वारा, प्रभाजी आसवन द्वारा, वाष्पीकरण द्वारा, फनल द्वारा। तो किस तरह से अलग कर सकते हैं तो बताएं। इसका सही आंसर है प्रभाजी आसवन द्वारा। वातावरणीय नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलने की क्रिया को कहते हैं नाइट्रोजन स्थिरीकरण, नाइट्रोजनीकरण, नाइट्रीकरण, बिना नाइट्रीकरण। तो क्या कहते हैं इसको? तो इसको कहते हैं नाइट्रोजन स्थिरीकरण। निम्नलिखित में से लाफिंग गैस किसे कहते हैं? लाफिंग मतलब हंसाने वाली गैस कौन सी है? ठीक है, हम इस तरह से पूछ सकते हैं हंसाने वाली गैस, तो लाफिंग गैस उसी को अंग्रेजी में बोल दिया यहाँ पर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा?
नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड को हंसाने वाली गैस यानी लाफिंग गैस कहा जाता है। अगला है कार्बन का शुद्धतम रूप है। कार्बन का शुद्धतम रूप है, तो कार्बन का शुद्धतम रूप क्या है? हीरा। ऑक्सीजन क्रांति संबंधित है समुद्री जल में जीवन की उत्पत्ति से, ऑक्सीजन के निर्माण से, ओजोन स्तर के निर्माण से, उपर्युक्त सभी से। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? नंबर 1, समुद्री जल में जीवन की उत्पत्ति से। शरीर में पाया जाने वाला समन्वित और नियंत्रित तंत्र है परिसंचरण तंत्र, जनन तंत्र, अध्यावरणीय तंत्र, तंत्रिका तंत्र। तो क्या होगा इसका सही आंसर? कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। तो इसका नंबर 4 सही है। मिमिक्री समानतया पाई जाती है कीटों में, मछलियों में, पक्षियों में, पौधों में। मिमिक्री होता क्या है? मिमिक्री मतलब होता है नकल करना, दूसरों की नकल करना, दूसरों की बोली का नकल करना, ये मिमिक्री कहलाता है। तो किसमें पाया जाता है ज़्यादा? कीटों में। HTLV3 है, HIV, oncogenic virus, polio virus, influenza virus. तो क्या होगा? ये है HIV। Vegetable alkaloid है स्मैक, हीरोइन, कैफीन, कोकीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोकीन। अभी तक आपका कितना आंसर सही हुआ है नीचे कमेंट करें। बीज नहीं पाया जाता है द्विबीजपत्री पौधे में, एक बीजपत्री पौधे में, जिम्नोस्पर्म में, ब्रायोफाइटा में। तो किसमें नहीं होता है? ब्रायोफाइटा में। केला पौधों का विकास होता है राइजोम से, बीज से, स्टोलन से, शकर से। तो केला में क्या हो जाएगा? शकर से। एल्यूरोन स्तर बना होता है प्रोटीन से, लिपिड से, स्टार्च से, वसा से। तो इसका सही आंसर है प्रोटीन से। एक्रोसोम्स पाया जाता है अंडाणु में, शुक्राणु में, जाइगोट में, भ्रूण में। तो ये पाया जाता है शुक्राणु में।
पूर्वजता दर्शाती है अक्रियात्मक चयन, प्राकृतिक चयन, कृत्रिम चयन, उत्परिवर्तन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्परिवर्तन। लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण होता है यकृत में, मस्तिष्क में, रक्त मज्जा से, प्लाज्मा में। तो क्या होगा इसका सही आंसर? रक्त मज्जा में। पौधों की कोशिका भित्ति बनी होती है स्टार्च की, ग्लूकोज की, फैक्टोज की, सेल्यूलोज की। तो क्या होगा इसका सही आंसर? सेल्यूलोज की। पौधे की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है। लास्ट प्रश्न विज्ञान का लेते हैं। घेंघा रोग होता है, बहुत ही आसान सा प्रश्न। घेंघा रोग किसके कारण होता है? आयोडीन की कमी से होता है। अब हम चलते हैं सामाजिक विज्ञान के प्रश्न पर। तो सामाजिक विज्ञान से 35 प्रश्न लेंगे और मैथ का 20 प्रश्न होगा। तो सारे आपको जवाब देना है और लास्ट में आप बताना है कि आप कितना इसमें स्कोर कर पाते हैं, कितना मार्क आपको आया। तो विश्व का सर्वोच्च शिखर है, विश्व का सर्वोच्च शिखर ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करके बता सकते हैं। तो ये तो बहुत ही आसान सा है। तो इसका सही आंसर माउंट एवरेस्ट जो नेपाल में है। भाखड़ा नांगल परियोजना नदी के ऊपर बनाई गई है, यानी भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी के ऊपर है? तो यह है सतलज नदी के ऊपर। अणु ऊर्जा उत्पादन के लिए खनिज प्रयोग किया जाता है अभ्रक, बॉक्साइट, यूरेनियम, लिग्नाइट। तो अणु ऊर्जा के लिए कौन सा होता है? यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व में स्थान है, भारत का कौन सा स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से? तो जल्दी से आप कमेंट करें। तो भारत का स्थान कौन सा है? सातवां स्थान है। जूट उद्योग है एक कृषि आधारित उद्योग, पशु आधारित उद्योग, खनिज आधारित उद्योग, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो जूट उद्योग क्या है? कृषि आधारित उद्योग। भारत में रेलों का आरंभ हुआ, यानी पहली बार भारत में रेलगाड़ी कब चली थी? तो 1853, 1855 या 1863 या 1873। तो इसका सही आंसर क्या है? 1853, जो मुंबई से थाने तक चली थी। सबसे लंबा रेल मार्ग है कनाडियन पैसिफिक रेल मार्ग, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, ओरिएंट एक्सप्रेस रेल मार्ग, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है? ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग। नेहरू रोजगार योजना कब प्रारंभ की गई? तो ऑप्शन आपके सामने है।
जल्दी से आपको बताना है। तो ये होगा 1989 ईस्वी में। विश्व का सबसे बड़ा महासागर, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर, और सबसे गहरा भी प्रशांत महासागर। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? भांगड़ा नांगल सतलज नदी पर, नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पर, फरक्का बांध गंगा नदी पर, रिहंद बांध गंगा नदी पर। तो इसमें कौन सा गलत है ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नंबर 4, ये इसमें नहीं है। आंध्र प्रदेश की राजधानी है, बहुत ही आसान सा प्रश्न, आंध्र प्रदेश हैदराबाद। भारत में सर्वाधिक प्राचीन पर्वत है? अरावली, नीलगिरी, सतपुड़ा, विंध्याचल। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? जल्दी से आप बताएं पहले। तो इसका सही आंसर है अरावली। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, तो मीठे पानी की झील कौन सा है? सुपीरियर झील, बैकाल झील, विक्टोरिया झील, चिल्का झील। तो क्या हो जाएगा? सुपेरियर झील इसका सही आंसर हो जाएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी कहाँ है? अमेरिका की राजधानी कहाँ है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Washington DC। East India company का स्थापना कब की गई थी? 1600 ईस्वी, 1786 ईस्वी, 1790 और 1757। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 1600 ईस्वी में। प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? 1914, 1918, 1939, 1944। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 1914 ईस्वी में। नाजी पार्टी की स्थापना जर्मनी में किसने की? Mussolini, Hitler, Lenin, Churchill. तो क्या होगा इसका सही आंसर? कमेंट करके बताएं। तो इसका सही आंसर है हिटलर, रुडोल्फ हिटलर। कुतुब मीनार को किसने पूरा कराया? अकबर, जहांगीर, कुतुबुद्दीन, इल्तुतमिश। तो इसका सही आंसर क्या है? इल्तुतमिश। श्रीमती एनी बेसेंट थी अंग्रेज, जर्मन, अमेरिकन, आयरिश। तो इसका सही आंसर है आयरिश। आनंद मठ की रचना किसने की? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न। आनंद मठ की रचना किसने की? तो इसका सही आंसर क्या है? बंकिम चंद्र चटर्जी। क्योंकि जो भारत का राष्ट्रगीत है वंदे मातरम, वो आनंद मठ नाम की पुस्तक से ही लिया गया है, तो याद रखेंगे बंकिम चंद्र चटर्जी। आधुनिक भारत के निर्माता कौन थे? तो आधुनिक भारत के निर्माता बताएं, ये राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। आधुनिक भारत के जनक भी कहा जाता है या पिता भी कहा जाता है, जो भी बोले, राजा राम मोहन राय को। 1857 की क्रांति का प्रारंभ हुआ दिल्ली से, कानपुर से, झांसी से, मेरठ से। तो कहाँ पे हुआ था इसका? ये हुआ था मेरठ से।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब की गई? तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करें। इसका सही आंसर है 1885 ईस्वी में। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? Lord Mountbatten. Bharat छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ किया गया? जो भी प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप जरूर पूरा वीडियो को देखें और प्रैक्टिस करें कि आप कितना इसमें से बना पाते हैं। तो इसका सही आंसर क्या है? 1942 ईस्वी। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Lord Canning. इसका सही आंसर है लॉर्ड कैनिंग। अगला प्रश्न है, दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में आगरा नगर की स्थापना किसने की? तो आगरा नगर की स्थापना किसने किया था ये आपको बताना है। तो ऑप्शन आपके सामने है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सिकंदर लोदी। निम्नलिखित में कौन सा मूल अधिकार नहीं है? शोषण के विरुद्ध अधिकार, संपत्ति का अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार। तो नागरिक शास्त्र का तो नोट्स हम दे दिए थे, तो अगर आपने अभी तक नोट्स को नहीं लिखा है तो जरूर लिख लीजिएगा, क्योंकि उनमें से ही सारे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? संपत्ति का अधिकार, क्योंकि ये 1976 में संपत्ति का अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया है। कौन सी भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषता है? संघात्मक सरकार, एकात्मक सरकार, अध्यात्मक सरकार, संसदात्मक लोकतंत्र। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नंबर 4। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल, तो ये होता है कितना? 6 वर्ष, और लोकसभा का 5 वर्ष। राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? इस सब का नोट्स में हम बता दिए थे, तो इसका सही आंसर बताएं जल्दी से। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पदों पर बने रहते हैं, कितना तक होगा? तो इसका सही आंसर क्या है? 65 वर्षों तक। अगला प्रश्न लेते हैं, महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान है। महात्मा बुद्ध यानी भगवान बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? तो आप सभी जानते हैं लुम्बिनी में हुआ था 563 ईसा पूर्व। नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का संबंध किस राज्य से है? नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय कहाँ पर है? ये तो आप आसानी से बता सकते हैं। इसका सही आंसर है bihar. विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, बार बार परीक्षा में पूछे जाने वाला प्रश्न, तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से बताएं, 10 दिसंबर। अब लेते हैं गणित के प्रश्नों का उत्तर। चूंकि गणित के प्रश्न का उत्तर बनाने में आपको समय लगेगा तो इसलिए प्रश्न आपके सामने उपस्थित करते हैं। वीडियो को रोक करके प्रश्न को सॉल्व कीजिएगा कॉपी पर, फिर इसका आंसर देना है, फिर आगे वीडियो को देखना है। तो प्रश्न आपके सामने इस प्रकार है, यह इस तरह से चित्र बना हुआ है और इसमें आपको डी का मान ज्ञात करना है, यानी कि ये कोण डी का मान आपको बताना है, ये कितना डिग्री का कोण बनेगा ये बताना है। ऑप्शन भी आपके सामने है, तो मैं इसका आंसर बता देता हूँ। तो इसका सही आंसर है 115 डिग्री। आप बना करके चेक करेंगे कि आप बना पाते हैं कि नहीं। दूसरा सवाल लॉगरिथम से लिया गया है। लॉग चैप्टर हम पूरा पढ़ा दिए हैं, अगर उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो जरूर देख लीजिएगा प्ले लिस्ट में। तो इसका सही आंसर आपको निकालना है, लॉग 2.0625 का मान कितना होगा, तो इसका मान हो जाएगा -4 डिग्री। आप इसको सॉल्व करेंगे तब आंसर देंगे, कॉपी पर आपको सॉल्व करना है। किसी समकोण त्रिभुज की भुजाएं ए, उसके बाद है ए प्लस डी, उसके बाद ए प्लस 2d है, जहां ए और डी दोनों धनात्मक है तो ए अनुपात डी क्या होगा, इसका मान निकालना है। तो इसका सही आंसर हम बता देते हैं, आपको सॉल्व करना है। इसका सही आंसर है नंबर 4, 3:1। गायों और मुर्गियों के समूह में टांगों की संख्या सिरों की संख्या की दुगुनी से 14 अधिक है। गायों की संख्या है, तो यहाँ पर गाय की संख्या निकालना है, तो आप इसको बिना सॉल्व किए तो बना नहीं सकते हैं, तो इसको सॉल्व कीजिए फिर इसका आंसर देना है। तो मैं इसका सही आंसर बता देता हूँ, इसका सही आंसर है 7। एक घन का प्रत्येक कोण 50% बढ़ा दी जाती है, घन के पृष्ठ के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी होगी? तो इस सवाल को जरूर आपको सॉल्व करना है। 125 इसका सही आंसर है। तो इस तरह से क्वेश्चन है 76 नंबर का, आप देख लीजिए क्या क्वेश्चन है, आपको वीडियो रोक करके इसको सॉल्व करना है, फिर इसका आंसर देना है। तो 76 का सही आंसर है ऑप्शन ए। आप इसको सॉल्व करें तब इसका आंसर दें। 77 का ऑप्शन है, एक समीकरण दिया गया जिसका सॉल्यूशन आपको करना है, तो इसका सही आंसर होगा नंबर 1। अगर आप किसी सवाल को सॉल्व नहीं कर पाते हैं तो नीचे कमेंट करें, हम उस पर वीडियो बना देंगे। ये सेट थ्योरी से सवाल लिया गया है, तो अगर आपने सेट थ्योरी पढ़ा है तो इसका जवाब देना है। बहुत ही इजी चैप्टर है। तो इसका सही आंसर हम बता देते हैं, इसका सही आंसर है 2।
फिर एक लॉगरिथम से भी एक सवाल है, तो आप बताएं कि ए का मान यहाँ निकालने के लिए कहता है तो क्या होगा। मैं आंसर बता देता हूँ, इसका आंसर है 10। आप इसको सॉल्व करें। इस तरह का एक क्वेश्चन है, इसका मान निकालना है, तो इसका सही आंसर हम बता देते हैं, इसका नंबर 1 सही होगा। आप इसको सॉल्व जरूर कीजिएगा। इस तरह का एक क्वेश्चन है, इसको भी आपको सॉल्व करना है 81 नंबर का, इसका सही आंसर हो जाएगा 500। अगला प्रश्न, एक विद्यार्थी को दी हुई संख्या में 4/5 से गुना करने कहा गया, किंतु भूलवश उसने 4/5 से भाग दे दिया। उसका सही उत्तर से 36 अधिक आया, दी गई संख्या थी, तो क्या होगा? इसको आप इस सवाल को सॉल्व करेंगे, ऑप्शन आपके सामने रखते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा नंबर 1 80। दो संख्याओं का लघुत्तम महत्तम से 6 गुना है, यदि लस तथा मस का योग 210 है, एक संख्या 60 हो तो दूसरी संख्या हमको निकालना है, तो आप जरूर निकालें इसको। इसका सही आंसर होगा 90। समांतर चतुर्भुज ABCD के कोण ए तथा कोण बी में 1:2 का अनुपात है, तो कोण ए का मान निकालना। यहाँ पे बी लिखा हुआ है जो कि मिटा गया, तो यहाँ पे कोण बी होगा, ठीक है। और इसका सही आंसर क्या है? 60 डिग्री। अगला प्रश्न, अंडर रूट 3/8 का दशमलव के दो स्थानों तक मान होगा, तो इसका सही आंसर हम बता देते हैं, इसको आप सोल्व करें, नहीं होगा तो आप कमेंट करें। नंबर 1 इसका सही था। एक स्कूल में 38% लड़कियां हैं, यदि लड़कों की संख्या 1023 हो तो स्कूल में कुल कितने विद्यार्थी है? तो ये हो जाएगा कितना? 1650 इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, ये त्रिकोणमिति से, त्रिकोणमिति चैप्टर भी हम पर वीडियो बना दिए हैं पूरा, तो आप उसको नहीं देखें तो ज़रूर देख लीजिएगा। 87 का सही आंसर है 45 डिग्री। एक पतंग भूमि से 70 मीटर की ऊंचाई पर है तथा डोर की तनी अवस्था में क्षितिज तल से 30 डिग्री कोण बनाती है, तो डोर की लंबाई होगी क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 140। इस पर हम वीडियो बना दिए हैं तो आप ज़रूर देख लीजिएगा, त्रिकोणमिति चैप्टर का वीडियो बना दिए हैं, मैथ के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। समान त्रिज्या और ऊंचाई के बेलन तथा शंकु के आयतनों में अनुपात होगा, तो इसका सही आंसर हम बता देते हैं, आपको सॉल्व करना है। नंबर 2 इसका सही आंसर है। लास्ट सवाल आज का, एक वृत्त की जीवा उसकी त्रिज्या के बराबर है, जीवा द्वारा केंद्र पर बने कोण का मान होगा, तो ये होगा 60 डिग्री। आप इसको सॉल्व करें। तो नेक्स्ट वीडियो जल्द ही लेकर के आएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें वीडियो।